तीर्थ दर्शन योजना शुरू होते ही इसमें गड़बड़ियाँ सामने आने लगी। मुरैना में एसपी के पिता के तीर्थ दर्शन योजना के हितग्राही के तौर पर जाने का मामला सामने आने के बाद उन्हें सस्पेंड कर दिया गया। अब हरदा में भी तीर्थ दर्शन योजना को लेकर बवाल मचा हुआ है। कांग्रेस के पूर्व विधायक रामकिशोर दोगने ने आरोप लगाया कि कृषि मंत्री कमल पटेल की सास और करीबी रिश्तेदार तीर्थ दर्शन योजना के हितग्राही के तौर पर सरकारी खर्चे पर यात्रा करने गए हैं। रेलवे स्टेशन पर मंत्री ने अपनी सास और बाकी यात्रियों को ट्रेन में बैठाकर रवाना किया। मंत्री कमल पटेल आप जनता की सेवा के लिए चुने गए हैं, लेकिन आप तो अपने परिवार के लोगों को तीर्थ यात्रा करा रहे हैं। एक एसपी के पिता तीर्थ यात्रा पर चले गए तो उन्हें सस्पेंड कर दिया गया। अब आपके साथ क्या कार्यवाही होनी चाहिए? मेरे सीएम से निवेदन है कि ऐसे मंत्री को हटा देना चाहिए जो परिवार के सदस्यों को सरकारी खर्चों से तीर्थ यात्रा कराए, खुद ट्रेन पर छोड़ने जाए, फोटो खिंचाए। आप सिर्फ सरकार के पैसों का लाभ ले रहे हैं और भ्रष्टाचार कर रहे हैं। जनता के पैसों का दुरुपयोग ना करें। जिस प्रकार एसपी के पिता पर कार्रवाई की गई, ऐसे ही इनके ऊपर भी कार्रवाई होनी चाहिए। दरअसल हरदा जिला प्रशासन ने तीर्थ दर्शन योजना के तहत हरदा जिला के 300 यात्रियों को तीर्थ यात्रा पर भेजा। जिला प्रशासन की इस लिस्ट के अनुसार इस यात्रा में जो तीर्थ यात्री यात्रा पर गए हैं उनमें से कृषि मंत्री कमल पटेल की सास सरजूबाई, मंत्री के साले नर्मदा प्रसाद पटेल तीर्थ दर्शन योजना के हितग्राही के तौर पर दर्शन करने गए हैं। इनके अलावा कृषि मंत्री कमल पटेल के निजी सहायक कन्हैया कुशवाहा, पिता शिव प्रसाद और मां रुक्मणी के साथ सुनीता कुशवाहा और कन्हैया का बेटा सागर अटेंडर बनकर साथ गए हैं। कृषि मंत्री की सास के अटेंडर के तौर पर कमल पटेल के साले की पत्नी राधाबाई यात्रा में गई है। वहीं एक ग्रामीण रामरतन के अटेंडर के तौर पर उनके साले नर्मदा प्रसाद पटेल तीर्थ यात्रा पर गए हैं। इस मामले पर मंत्री कमल पटेल का कहना है कि कांग्रेस के लोगों को पहले ये बताना चाहिए कि उनकी सरकार थी तो किसी को तीर्थ यात्रा कराई क्या? कांग्रेस ने तीर्थ दर्शन योजना, संबल योजना बंद कर दी थी। मैं कांग्रेस के लोगों से ये पूछना चाहता हूं कि क्या किसी का रिश्तेदार होना गुनाह है जो इनकम टैक्स पेयर नहीं है? ये सब लोग तीर्थ दर्शन योजना में पात्र हैं। मेरे ससुराल वाले आयकर दाता नहीं हैं। और दूसरी बात, जिन लोगों ने आवेदन किए हैं और प्रशासन ने अगर उन्हें पात्रता सूची में शामिल किया तो वो लोग यात्रा करने गए हैं। हम इसमें भेदभाव नहीं करते कि कौन बीजेपी वाला है कौन कांग्रेसी। हमारा तो उद्देश्य है कि सभी दलों के लोगों को और आम जनता के लोग तीर्थ करने आए। कांग्रेस ने अपनी सरकार में किसी को तीर्थ कराए हो तो बताएं।
मंत्री कमल पटेल जी आप जनता की सेवा के लिए चुने गए हो और जनता की सेवा करना चाहिए, पर आप तो अपने परिवार के लोगों को, अपनी सास को, अपने सालों को, साला हेली को, भाजपा के कार्यकर्ताओं को तीर्थ यात्रा करा रहे हैं। मेरा तो मुख्यमंत्री माननीय शिवराज सिंह जी से निवेदन है कि ऐसे मंत्री जी को तो हटा देना चाहिए।